नमस्कार मैं हूँ विजया और आप देख रहे हैं फिल्मी बीट मिशन मंगल का ट्रेलर लॉंच हो गया है इस ट्रेलर को देखकर सभी में की काफी तारीफ इस ट्रेलर को देखने के बाद फास काफी ज्यादा खुश नजर आ रही है जहें अक्षे कुमार पचले काफी समय से मिशन मंगल को लेकर चर्चाओ में बने हुए है इस फिल्म का ट्रेलर रिलीज हो गया है ट्रेलर रिलीज होने के साथ ही इंटरनेट पर ट्रेंड होता नजर आ रहा है कुछ घंटों पहले रिलीज हुए इस ट्रेलर को अब तक करीब चार लाग से भी ज्यादा लोग देख चुके हैं इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि दर्शकों को अक्षे कुमार की फिल्म मिशन मंगल का ट्रेलर कितना पसंदार है वैसे जारी हुआ मिशन मंगल का ट्रेलर वाकई बेहत दमदार है इस ट्रेलर में अक्षे कुमार अपनी पूरी टीम के साथ दिखाई दे रहे हैं उनकी स्टीम में शर्मन जोशी, तापसीपनो, विद्याबालन, सोराक्षे सिन्हा, नित्यामेनन, किर्दी कुलहाडी भी मुख्य भूमिका में नजर आ रहे हैं फिल्म के ये सभी कलाकार दमदार किरदार में है आपको बताने, ट्रेलर रिलीज के पहले फिल्मेकर्स ने इस फिल्म का एक पोस्टर रिलीज किया था इस पोस्टर में अक्षे कुमार के साथ सभी कलाकार अपने डेजिगनेशन के साथ नौजर आये थे इसके बाद फिल्म का ट्रेलर रिलीज किया गया था Mission Mangal में अक्षे कुमार एक व्यग्यानिक का किरदार निभादे नज़र आ रही है जो काफी शानदार है इस फिल्म में भी अक्षे कुमार का लुग बहतरीन है तो वहीं पर सभी आक्टर कमाल के नज़र आ रही है फिर चाहे वो विद्याबालन हो, सुनाक्षे सिन्हा हो, तापसी पन्नु हो, सब शानदार नज़र आ रही है Mission Mangal के ट्रेलर को देख कर सभी ने बहुत ही अच्छे रियाक्शन्स दिये है आप देख सकते हैं ये शानदार ट्विटर रियाक्शन्स आप देख सकते हैं, Mission Mangal को सभी कितना अप्रिशेट करतें नज़र आ रही है किसी ने लिखा है कि ये बेस्ट ट्रेलर है तो वही पर एक फैन ने लिखा, ये सिर्फ एक फिल्म नहीं, भारतिय वैज्यानिकों की परिश्रम, एवं तपस्या की मंगलगा था है इसके अलावा, ट्रेलर के डालोग्स की भी जम कर तारीफ हो रही है एक फैन ने लिखा, मुझे पता नहीं कैसे करेंगे, पर करेंगे जरूर, करना ही पड़ेगा, what a डालोग आपको बता रही, ट्रेलर को काफी पाउरफुल बताया जा रहा है तो महीं पर एक फैन ने लिखा, wait is over, finally हैश्टाग मंगलविशन ट्रेलर तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि इस फिल्म के ट्रेलर का इंतजार लोगों को कितना जादा था यकीन मानने, जब ये फिल्म रिलीज होगी, तो शांदार होगी ये फिल्म बता दे अक्षा कुमार के फिल्म 15 अगस्त को रिलीज हो रही है, उसी दिन जौन अबरहम की बाटला हाउस भी परदे पर आ रही है इसके अलावा आपको बता दें, ये फिल्म अक्षा कुमार के लिए बेहत इंपॉर्टेंट है ये फिल्म अक्षा कुमार ने अपनी बीटी नितारा के लिए बनाई थी और ये बात उन्होंने एक ट्वीट के जरिये बताया था वो चाहते हैं कि नितारा के एज के बच्चे मिशन मंगल को बखू भी समझ सके फ्रीलर में एक एक पंचिस आपके दिल को चुरा ले जाते हैं यकीनान अक्षा कुमार एक और बेहतरीन फिल्म के साथ परदे पर उतरने के लिए तैयार है सलहाल इस वीडियो में बस इतना ही